मियामी पर्यटन स्थल एक खूबसूरती समुद्री शहर है, जो अपने आकर्षित समुद्री बीच और नाइट लाइफ के लिए जाना जाता है। मियामी शहर लैटिन अमेरिका की राजधानी है और दक्षिण फ्लोरिडा में अंटार्कटिक महासागर की ओर स्थित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मियामी शहर कई बड़ी बड़ी कंपनियों और कॉरपोरेटिव व्यवसाय के मुख्यालय मुख्यालयों के लिए भी जाना जाता है। मियामी का इतिहास। मियामी का इतिहास बहुत पुराना है, जिससे पता चलता है कि हज़ारों साल पहले इसकी खोज एक स्पेनिश खोजकर्ता ने की थी। वर्ष पंद्रह में उन्होंने मियामी को स्पेन का हिस्सा बताया था, लेकिन ब्रिटेन और स्पेन दोनों ही मियामी पर अपना अधिकार होने का दावा करते रहे। कहते हैं कि बीसवीं शताब्दी के दौरान बहामा और अफ्रीकी अमेरिका प्रवासियों ने इस शहर इस शहर की जनसंख्या के गठन में लगभग 40 प्रतिशत की भूमिका निभाई। मियामी के इतिहास में देखने पर पता चलता है कि सन 1920 के दौरान फ्लोरिडा में भूमि का पतन, सन 1926 में मियामी में आया भयंकर तूफ़ान और 1930 के दशक में क्लैच प्लेट घटनाओं की वजह से मियामी का विकास रुक गया। उन्नीस सौ उनसठ के दरमियान फिदेल कास्त्रो ने क्यूबा की सत्ता की भगदौड़ संभाली और इसके बाद क्यूबाई अमेरिकी ने यहाँ रहना शुरू कर दिया, जिसके चलते मियामी का एक बार फिर से विकास संभव हुआ। मियामी के बारे में कुछ रोचक तथ्य। मियामी में यहूदी और इस्लाम धर्म के बाद सबसे अधिक माना जाने वाला ईसाई धर्म है। मियामी पर्यटन स्थल संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे पुराना और प्रमुख स्थल है। अंतर्राष्ट्रीय बैंकिंग प्रणाली और व्यवसाय के लिए भी मियामी सबसे बड़े हब के रूप में जाना जाता है। मियामी में बोले जाने वाली प्रमुख भाषा अंग्रेज़ी है, लेकिन स्पेनिश भी बहुत अधिक बोली जाती है। मियामी के घूमने लायक प्रमुख पर्यटन स्थल। सबसे पहला मियामी का आकर्षण स्थल है साउथ बीच। मियामी के साउथ बीच को सोबे भी कहा जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मियामी में विकसित होने वाला पहला स्थान भी था। मियामी के इस खूबसूरत स्थान पर छुट्टियाँ बिताने के लिए बड़ी बड़ी हस्तियाँ भी आती हैं, जो कि दक्षिणी समुद्र तट पर स्थित है। संयुक्त राज्य अमेरिका की खूबसूरत सफ़ेद रेत इस स्थान का प्रमुख आकर्षण है। दूसरा है हमारा जंगल द्वीप। मियामी पर्यटन स्थल पर घूमने वाली जगहों में शामिल जंगल द्वीप यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल की सूची में शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जंगल द्वीप दुनिया में सबसे दुर्लभ और सबसे अधिक विदेशी जानवरों के लिए जाना जाता है।
जंगल द्वीप ऐसे पर्यटकों के लिए आदर्श स्थान है जो रोमांच से भरपूर गतिविधियाँ, जानवरों की खोज और खेल में रुचि रखते हैं। हमारा तीसरा स्थान है Big Bags Cape Florida State Park. संयुक्त अमेरिका के सबसे अच्छे समुद्र तटों में शामिल Big Bags Cape Florida State Park एक खूबसूरत पर्यटन स्थल है। इस समुद्री तट पे होने वाली प्रमुख गतिविधि क्योरिंग, फिशिंग, बैटिंग, साइकिलिंग और पैदल यात्रा, लाइट हाउस आदि शामिल है। हमारा चौथा स्थान है विचकाया। मियामी का एक खूबसूरत पर्यटन है जो कि 180 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। माना जाता है कि किसी समय के दौरान यह एक व्यापारी जेम्स डीरिंग का हुआ करता था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इसे संग्रहालय के रूप में बदल दिया गया है और आसपास के क्षेत्रों और बगीचों के रूप में तब्दील कर दिया है। यह पर्यटन स्थल अपने आंगनों में पर्यटकों का स्वागत करने के लिए आतुर रहता है। हमारा पांचवा स्थान है धार्मिक जगह गेसु चर्च। मियामी के ऐतिहासिक गेसु चर्च का निर्माण सन अठारह सौ छियानवे को किया गया था, जो कि मियामी का सबसे पुराना चर्च भी है। यह चर्च वास्तुशिल्प, धार्मिक वास्तुकला, उत्कृष्ट डिज़ाइन से और मियामी के विस्तार गवान से बना है। मियामी आने वाले पर्यटक अक्सर इस खूबसूरत चर्च का दौरा भी करते हैं।